हेलो जी व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है ज़ैन। कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर का डाटा मोबाइल में ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं। बहुत ही सा मेथड है, कंप्लीट डिटेल आप लोग के साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा। एक तो भाई साहब मेथड ये है कि लैपटॉप के अंदर ब्लूटूथ वाला फीचर अवेलेबल होता है, आप उसके ज़रिए ट्रांसफ़र कर लो। वायरलेस मेथड बहुत स्लो होता है। अगर आपके पास कंप्यूटर है तो कंप्यूटर में आपको ब्लूटूथ डिवाइस परचेज़ करके लगानी पड़ेगी, तो वो स्लो मेथड है। तो मैं आप लोग के साथ मेथड शेयर करूंगा, उससे आप कंप्यूटर या लैपटॉप का डाटा मोबाइल में ईजीली ट्रांसफ़र कर सकते हो। कैसे करना है भाई साहब, इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एक अदद डाटा केबल की। इसको चार्जिंग केबल भी कहा जाता है। यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर दूँ, चार्जिंग केबल और डाटा केबल में डिफरेंस है। जो चार्जिंग केबल होती है वो सिर्फ चार्जिंग करती है, डाटा केबल चार्जिंग भी करती है, datatransfer भी करती है। तो ये मैंने अपने अडॉप्टर में से निकाल लिया, चार्जर में से। तो एक जो साइड है ना इस डाटा केबल की, वो आपने कंप्यूटर के साथ लगा लेनी है भाई साहब, दूसरी साइड आपने अपने मोबाइल के साथ लगा लेनी है जिसमें आप डाटा रिसीव करना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं टॉप में नोटिफिकेशन बार में एक नोटिफिकेशन भी आ चुका है। इस तरह आपको रिसीव होगा, उसके ऊपर आपने क्लिक करना है, देन फाइल ट्रांसफ़र के ऊपर क्लिक कर देना है। कुछ मोबाइल्स ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाते हैं और कुछ मोबाइल्स नोटिफिकेशन देते हैं, देन उनको अलाउ करना पड़ता है। अगर आपका मोबाइल कनेक्ट भी नहीं होता, नोटिफिकेशन भी नहीं देता, इसका मतलब कि आपकी डाटा केबल नहीं ठीक, उसको चेंज करें, देन आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब भाई साहब आते हैं कंप्यूटर में। कंप्यूटर में वो वाला डाटा आपने कॉपी कर लेना है जिसको आप मोबाइल में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। अब यहाँ पर मैं आ, ये वाला एक सॉन्ग जो है ना वो कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी हो गया। कॉपी कैसे करते हैं ये तो आपको पता होगा ना, जो भी चीज़ कॉपी करनी है उसके ऊपर जाकर आपने राइट क्लिक करना है, उसके बाद ऑप्शंस आ जाएंगे, देन आपने कॉपी पे क्लिक करना है, कॉपी हो जाएगा। उसके बाद भाई साहब जाता हूँ मैं माई कंप्यूटर वाले सेक्शन में। यहाँ पर देख सकते हैं मेरी डिवाइस शो हो रही है वी ट्वेंटी वन ई। जो भी आपकी डिवाइस होगी आपको शो हो जाएगी। अब इसको मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पर मुझे मोबाइल की मेमोरी भी शो हो रही है, internal storage, S D card, mobile में मेमोरी कार्ड डाला हुआ है उसकी भी स्टोरेज शो हो रही है। अब यहाँ जहाँ पर भी आपने अपना डाटा पेस्ट करना है, जहाँ पर भी डाटा रखना है, उस पार्टीशन को आपने ओपन कर लेना है। अब मैं ओपन कर लेता हूँ जी, मैंने मोबाइल की मेमोरी के अंदर जो है ना ये गाना पेस्ट करना है। ठीक है, मैं पेस्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आने के बाद आपने राइट क्लिक करना है, ऑप्शंस आ जाएंगे, देन आपने पेस्ट करना है, वो चीज़ वहाँ पर कॉपी हो जाएगी। अब सक्सेसफुली इस मोबाइल की मेमोरी के अंदर मेरा कंप्यूटर वाला datatransfer हो चुका है। देन आप इजीली अपने मोबाइल में जाकर वो डाटा देख सकते हैं। अब अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट फॉर्मेटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।